इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच पहला odi match मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जा रहा है, जहां पे टॉस जीतकर टीम इंडिया ने पहले फील्डिंग करने का निर्णय लिया। ऑस्ट्रेलियाई टीम ने पहले खेलते हुए सिर्फ 35 ओवर ही ऑस्ट्रेलिया की टीम खेल पाई है और ऐसा पहली बार हुआ होगा odi में कि ऑस्ट्रेलिया की टीम पूरी 50 ओवर भी नहीं खेल पाई। पहले खेलते हुए ऑस्ट्रेलिया की टीम ने यहाँ पे अपने 10 विकेट 188 रन पे खो दिया और टीम इंडिया को जीत के लिए एक सौ नवासी रन की यहाँ पे ज़रूरत है। जैसे कि लो स्कोरिंग यहाँ पे मैच रहा, अभी भी खेल रहे टीम इंडिया को अभी यहाँ पे बावन रन की ज़रूरत है। जैसा लो स्कोरिंग मैच ये है तो लग रहा था टीम इंडिया इसको बहुत ही आसानी से जीत जाएगी, पर ऐसा नहीं है। टीम इंडिया को बावन रन बनाने के लिए बहुत मशक्क़त यहाँ पे करनी पड़ रही है और ऑस्ट्रेलिया ने टीम इंडिया को यहाँ पे चने चबा दिए। तो क्या पूरा स्कोर रहा जानने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पहले खेलते हुए ऑस्ट्रेलिया के लिए मिचेल मार्श ने इक्यासी रन बहुत अच्छे, स्मिथ जो कि कैप्टन है बाईस रन, जोश इंग्लिस ने छब्बीस रन, जबकि और कोई भी ऑस्ट्रेलियाई बैट्समैन यहाँ पे नहीं चल पाया और ऑस्ट्रेलिया की पूरी टीम पचास ओवर भी नहीं खेल पाई। पैंतीस ओवर के अंदर ही ऑस्ट्रेलिया की पूरी टीम ऑल आउट हो गई और दस विकेट पे एक सौ अट्ठासी रन ही बना पाई, जबकि टीम इंडिया के लिए सबसे बेहतरीन यहाँ पे बॉलिंग करते हुए शमी ने सिर्फ छः ओवरों में तीन विकेट पर सत्रह रन दिए, जबकि सिराज ने भी यहाँ पे पाँच ओवरों में उनतीस रन के तीन विकेट यहाँ पे लिए। टीम इंडिया भी खेल रही है, टीम इंडिया को जीतने के लिए अभी इक्यावन रन की और ज़रूरत है। टीम इंडिया का प्रदर्शन यहाँ पे काफ़ी अच्छा नहीं रहा है। ईशान किशन सिर्फ तीन रन, शुभम गिल बीस रन, कोहली विराट कोहली चार रन, जबकि सूर्य कुमार यादव odi में पहली बार जीरो पे यहाँ पे आउट हुए होंगे। और kl Rahul, एकमात्र kl Rahul ऐसे हैं जो अभी यहाँ पे सैंतालीस रन बना के नोट आउट चल रहे हैं, अपनी फिफ्टी कंप्लीट करने वाले, जबकि हार्दिक पांड्या जो कि टीम इंडिया के लिए अभी कैप्टनसी कर रहे हैं यहाँ पे पच्चीस रन बना के आउट, और राहुल का साथ यहाँ पे दे रहे हैं रविंद्र जडेजा जो कि छब्बीस रन बना के अभी नॉट आउट खेल रहे हैं। और इसके बाद शार्दुल ठाकुर, कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज, जबकि एक शार्दुल ठाकुर के अलावा और कोई भी ऐसा बैट्समैन नहीं है जो आप पे खेल सके। तो टीम इंडिया को इस मैच को जीतने के लिए इन दोनों बैट्समैन kl Rahul और रविंद्र जडेजा को थोड़ा और नज़दीक जाना पड़ेगा। फिलहाल टीम इंडिया को अभी पचास रन चाहिए, तो I hope team India यहाँ पे जीते और टीम इंडिया के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो क्या अपडेट निकल के आती है देख।